अफगानिस्तान में एक बार फिर भूकम्प ने भारी तबाही मचाई है रिक्टर इसकील पर इसकी तीवरता 6.1 मापी गई है इस भयंकर भूकम्प ने काफी लोगों को अपने आगोश में ले लिया वहीं कई सारे घर जमी दूज हो गए लोगों के आशियाने बिखर गए हैं हर जगात तबाही का मनजर है चीख पुकार से अफगानिस्तान की जमीन काप रही है अफगानिस्तान में आए इस भूकम्प ने लगभग दो हजार लोगों की जान ले ली साथ ही बड़ी संख्या में लोग खायल भी हुए हैं इस भारी भूकम्प ने अफगानिस्तान के हैरात शहर को पूरी तरह से तबहा कर दिया है शहर की कई मारतों को भारी नुकसान पहुँचा है लोग अभी भी मल्बे के ठेर के नीचे भसी हुए हैं जिन्दा बचे लोग खौफनाक मनजर बया कर रहे हैं सूचनाइफ संस्कृती मंतराले के प्रवक्ता अब्दुल बाहिद रयान ने बताया कि रात में भूकम से मरने वालों की संख्या बताई गई संख्या से ज्यादा है लगभग 6 गाउं इस भूकम की चपेट में आए हैं और सैकडो नागरिक मल्बे के नीचे दब गए हैं बता दें कि अफगानिस्तान में भूकम के तीन जटके महसूस किये गए जिनकी तीवरता 6.3, 5.9 और 5.5 थी ये जटके काफी ज्यादा भयानक थे इस भूकम की वजह से चार गाउं में काफी ज्यादा नुकसान हुआ है भूकम का केंदर हैरा तो शहर से लगभग 400 किलो मीटर उत्तर पश्चिम में था भूकम क्यूं आते हैं? प्रत्वी के अंदर 700 प्लेट्स हैं जो लगतार घूम रही हैं जहां ये प्लेट्स जादा टकराती हैं वे जोन फलाइट लाइन कहलाता है बार बार टकराने से प्लेट्स के कुमने मुडते हैं जब जादा दबाव बनता है तो प्लेट्स तूटने लगती हैं नीचे की एनरजी बहर आने का रास्ता खोचती हैं डिस्टरबेंस के बाद भूकम पाता है इन्हें टेक्टॉनिक प्लेट्स कहते हैं इसके कारण भूकम के अलावा जो आलमुखी विस्पोड की आशन का भी रहती है फ्लोट को लेकर कई परिभाश आएं दी गई हैं इनमें नॉर्मल फ्लोट, थ्रिस्ट फ्लोट, स्ट्राइक स्लिप फ्लोट, फ्लैप्ट लेटरल स्ट्राइक फ्लिप्स फ्लोट और राइट लेटरल स्ट्राइक स्लिप फ्लोट प्रमुख है इसके कारण धर्टी कांपने लगती है मालूम हो के प्रशान्त महसागरी शेतर के अलावा हिंद महसागर के कुछ शेतर भूकम के लिहास से काफी सम्विधन शील मानी जाते है फिलहाल इस खबर में सिर्फ इतना ही बाकी और खबरे देखने के लिए जुड़े रही है जनसता के साथ